Hello everyone and a very warm welcome to Seekhsha. So guys, eighth video है ये सोशल प्रोटेक्शन वेलफेयर स्कीम्स का। तो अभी तक हम सात स्कीम्स कवर अप कर चुके हैं और ये एट्थ स्कीम है। सारी जितनी सोशल प्रोटेक्शन वेलफेयर स्कीम्स हैं वो सारी कवर होंगी, डू नॉट वरी, चाहे पचास हो चाहे सौ हो, जितनी हो सब कवर करेंगे अलग अलग मिनिस्ट्रीज की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लेबर मिनिस्ट्री को पिकअप करेंगे या सिर्फ सोशल जस्टिस, हर मिनिस्ट्री को पिकअप करेंगे क्योंकि social security is not only about labour, it is also about various sections. ठीक है, चाहे वो ओल्ड एज हो, वुमेन हो, चाइल्ड हो, uh, जो रिजर्व कैटेगरीज हैं वो हो। ठीक है, तो सोशल प्रोटेक्शन वेलफेयर स्कीम्स हम कवर कर रहे हैं एंड पीडीएफ फाइल्स आप डाउनलोड कर सकते हैं इसके, uh, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है for just a minute cost of ninety nine rupees. Okay, so जो आज हम स्कीम करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, एक्सपेक्ट करके चलना क्वेश्चन इसमें से। ओके, और सैंपल दो क्वेश्चंस भी मैं आपको इस लेक्चर में कराऊंगा after discussing the scheme. So scheme is PM AJAY, या फिर जिसको आप बोलोगे प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना। बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम है, काफी अच्छे से काफी ध्यान लगा करके इस स्कीम को समझना। ठीक है, सो प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना बेसिकली आपको नाम से समझ में आ गया होगा, ये स्कीम जो है for the welfare of scheduled caste communities, उसको सपोर्ट करने के लिए ये स्कीम जो है वो uh, सरकार लेकर के आई है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये। पहले एक स्कीम हुआ करती थी प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, जो 2009-10 से चालू थी। ठीक है, जो बेसिकली एससी मेजोरिटी विलेजेस की डेवलपमेंट का काम करती थी। रिसेंटली सरकार ने क्या किया, पिछले साल 2021-22 के समय में सरकार ने ना इस स्कीम को और दो स्कीमों के साथ, यानी कि टोटल तीन स्कीम्स को मर्ज कर दिया। तीनों स्कीम्स जो है आपके department of social justice and empowerment के अंडर ही हैं। तीनों स्कीम्स को मर्ज करके एक नई स्कीम इन्होंने चालू की जिसका नाम था प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना। तो जो फीचर्स हैं वो इन तीनों स्कीम्स के होंगे इस प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना के अंदर। तो कौन सी कौन सी स्कीम्स को मर्ज किया गया है ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक तो आपकी प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना हो गई जो मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। उसके अलावा आपकी बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना जो बेसिकली हॉस्टल डेवलपमेंट का एक स्कीम है। और फिर आ जाती है आपकी special central assistance to schedule caste sub plan, okay, S C A to S C S P जिसको हम बोलते हैं, ये थर्ड कंपोनेंट है। तो अब इन तीनों स्कीमों को मर्ज कर दिया गया है और आपका तीनों को मर्ज करके क्या बन गया है, PM AJAY.
तो ये पहले तीन अलग अलग स्कीम्स थी, तीनों स्कीम्स के नाम याद होने चाहिए, क्वेश्चन में वो डायरेक्टली पूछ सकता है। ओके, अब प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव इस स्कीम का क्या है? बेसिकली अगर मैं स्पेशली बात करूं आदर्श ग्राम कंपोनेंट की, जो आदर्श ग्राम कंपोनेंट है इसका जो 2009-10 से चालू था, वो क्या था कि कैसे आप जो एससी मेजॉरिटी विलेजेस हैं उनकी डेवलपमेंट के ऊपर काम कर सकें, कैसे जो बहुत सारी सेंट्रल और स्टेट स्कीम्स चल रही हैं इस पर्टिकुलर कंपोनेंट से रिलेटेड, एससी डोमिनेटेड विलेजेस की डेवलपमेंट से रिलेटेड, कैसे ये वेरियस स्कीम्स को एक साथ ला करके होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए काम किया जा सके। दूसरा, इस स्कीम के अंदर ये देखा गया, सरकार ने रिसेंटली ये देखा कि बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं which are not getting covered, central scheme के अंडर भी नहीं वो कवर हो रहे हैं और स्टेट स्कीम के अंडर भी वो कवर नहीं हो रहे हैं। तो सरकार ने कहा कि ऐसे एरियाज को कवर करना बहुत जरूरी है। इसके लिए सरकार ने कहा कि हम एक गैप फिलिंग फंड क्रिएट करेंगे, ठीक है। और इस गैप फिलिंग फंड के अंदर क्या होगा, सरकार ने बोला कि ऐसी एक्टिविटीज जो अभी तक कवर नहीं हुई है वेरियस सेंट्रल और स्टेट स्कीम्स के अंडर, उन एक्टिविटीज के ऊपर हम ध्यान देंगे और उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो एससी डोमिनेटेड विलेजेस हैं उनको 20 लाख रुपए पर विलेज जो है वो देगी as a gap filling fund. ऐसी एक्टिविटीज जिनके ऊपर अभी तक ना तो किसी सेंट्रल स्कीम ने फोकस किया ना ही किसी स्टेट स्कीम ने फोकस किया। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है गैप फिलिंग फंड का, इसको याद रखिएगा। कवरेज की अगर हम बात करें, जो एससी विलेजेस को हम यहाँ पर कवर करने की बात कर रहे हैं, तो जब ये स्कीम को शुरू किया गया था तो 1000 विलेजेस को कवर किया गया था। 2014-15 में 1500 विलेजेस इसके अंडर आ गए थे। 2018-19 तक अराउंड 19,000 विलेजेस को कवर कर लिया गया था। ये नंबर याद करने की किसी को जरूरत नहीं है। 2017-18 में सरकार ने बोला कि कोई भी विलेज जहां पर जो पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन जो विलेज की है, अगर टोटल पॉपुलेशन में 50% से ज्यादा एससी पॉपुलेशन है तो वो विलेज प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के अंडर कवर हो जाएगा, ठीक है। 2018-19 में सरकार ने नया नियम लेकर के आए कि विलेज में जहां पर 500 की कम से कम पॉपुलेशन हो, ठीक है, 500 की कम से कम पॉपुलेशन हो और इस 500 या 500 से ज्यादा की पॉपुलेशन में 50% से ज्यादा एससी पॉपुलेशन है तो वो एलिजिबल होंगे इस स्कीम के अंडर, जो आपकी PM-AJAY स्कीम है। तो 500 पीपल मिनिमम और 50% एससी पॉपुलेशन, तो वो इस कंपोनेंट के अंडर कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट है आपका ग्रांट इन एड कंपोनेंट, जिसमें ग्रांट्स की बात हो रही है। ओके, तो ग्रांट इन एड कंपोनेंट कौन सा था पहले आपका? Special central assistance to schedule caste sub plan for implementation, ये था। तो अब इसको भी PM-AJAY के अंदर डाल दिया गया है। अब PM-AJAY के अंदर इसके अंदर क्या गाइडलाइंस है वो समझो। तो सबसे पहले तो इन्होंने क्या बोला, प्रोजेक्ट बेस्ड अप्रोच, कि किसी भी प्रोजेक्ट के, पहले क्या होता था, पूरे के पूरे प्रोग्राम के ऊपर पैसा दिया जाता था, अब इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा और उसके हिसाब से पैसा दिया जाएगा।
ठीक है, ताकि जो टारगेटेड पॉपुलेशन है वो सेल्फ रिलायंट हो सके। फिर आ जाती है जी डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। अब इन्होंने कहा कि जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे ना फॉर डेवलपमेंट वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बनाए जाएं और कंसल्ट किया जाए जो वेरियस स्टेक होल्डर्स हैं, ताकि लोकल नीड्स का ध्यान रखा जाए। इसके अंदर जो बेनिफिशरीज या हाउस होल्ड्स हैं एससी पॉपुलेशन के, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करने का भी प्रोविजन है ताकि एसेट्स एक्वायर किए जा सके फॉर सेल्फ डेवलपमेंट। तो पहले जो असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती थी वो दस हजार रुपए की होती थी, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला कि इस दस हजार रुपए को बढ़ा करके पचास हजार रुपए कर दिया फाइनेंशियल असिस्टेंस टू इंडिविजुअल या फिर हाउस होल्ड, फिफ्टी थाउजेंड या fifty percent of the asset cost whichever is less. For example कोई दो लाख रुपए का अगर एसेट खरीदता है तो दो लाख रुपए के एसेट में फिफ्टी थाउजेंड या fifty percent whichever is less, तो दो लाख का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, एक लाख हो जाएगा, तो कितना असिस्टेंस मिलेगा, fifty thousand, because fifty thousand is less. For example कोई एक लाख रुपए का एसेट खरीदता है तो उसमें फिफ्टी परसेंट कितना हुआ, फिफ्टी थाउजेंड, और अप टू फिफ्टी थाउजेंड है तो फिफ्टी मिल जाएगा। कोई अस्सी हजार का एसेट खरीदता है तो उसमें फिफ्टी परसेंट कितना हो गया, फोर्टी थाउजेंड, तो फिर कितना मिलेगा, फोर्टी मिलेगा। तो फिफ्टी थाउजेंड या fifty percent of the asset cost जो भी लेस होगा, ये फिफ्टी थाउजेंड वाली वैल्यू फिफ्टी परसेंट वाली वैल्यू याद रखेंगे। उसके बाद जी इन्होंने एक PM-AJAY वेब पोर्टल भी बना दिया जिसके ऊपर बिना किसी हिंड्रेंस के आप सबमिट कर सकते हो अपने एक्शन प्लान्स को, ताकि इसको फास्ट प्रोसेस किया जा सके। ओके, एक सरकार ने प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन यूनिट भी बनाई है। इसका क्या काम होगा, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज की जो इंप्लीमेंटेशन एजेंसीज हैं उनको हेल्प करेगी ताकि वो बेटर मॉनिटरिंग कर सकें। Fund allocation criteria, fund allocation criteria के अंदर क्या है जी, देखो जो एलोकेशन होगा डिफरेंट डिफरेंट एलोकेशन होगा स्टेट्स को, यूनियन टेरिटरीज को, ठीक है, उसको भी सिंप्लीफाई किया है ताकि स्टेट्स और यूटीज को एक आइडिया रहे कि हाँ जी हमें इतना पैसा इस स्कीम के अंडर मिलेगा, ताकि वो अपनी बेटर प्लानिंग कर पाए। ओके, तो मेन पॉइंट इसके अंदर जो आपने याद रखना है ना वो ये वाला है, असिस्टेंस वाला पचास हजार, बाकी तो वो इतना ज्यादा डिटेल में नहीं पूछेगा। हॉस्टल कंपोनेंट के ऊपर आ जाओ जो आपका है जिसके अंदर हॉस्टल डेवलपमेंट होगी। इसके अंदर एक तो वेब पोर्टल बना दिया, वेब पोर्टल ताकि जो हॉस्टल प्रपोजल्स हैं उनको क्विकली अप्रूव किया जा सके। साथ ही साथ कलर कोडिंग होगी हॉस्टल्स की बेटर आइडेंटिफिकेशन के लिए। गर्ल्स हॉस्टल्स की जो कोडिंग होगी, कलर कोडिंग होगी, वो होगी पिंक और बॉयज हॉस्टल की डार्क ग्रे। कई बार ना UPSC, EPFO जैसे एग्जाम्स के अंदर ये माइनर माइनर से स्टेटमेंट्स डाल देता है। अभी बच्चों को लगते हैं पढ़ाई करते हुए, बेटा देखो हमको बहुत सालों का एक्सपीरियंस हो गया है, ठीक है, कम से कम नौ साल हो गए हैं यूपीएससी के साथ जुड़े हुए, तो यूपीएससी की रग रग को हम जान गए हैं। जब पहले एग्जाम हम लोग देने लगे थे ना, या जब हम लोग तैयारी करनी शुरू करने लगे थे एग्जाम्स की, तब हमें भी कई चीजों को पढ़ करके ऐसा लगता था कि यार ये चीज थोड़ी पेपर में वो पूछ लेगा, ये पॉइंट थोड़ी वो पेपर में पूछ लेगा। बट Over the time we have experienced कि ये सोचना बहुत गलत बात है। और as a teacher, as a student आपको अपने टीचर के ऊपर ट्रस्ट करना है कि अगर आपको आपका टीचर एक सात आठ मिनट के अंदर स्कीम कवर कराने की कोशिश कर रहा है, दस मिनट के अंदर स्कीम, तो जाहिर सी बात है कि वो सिलेक्टेड मटेरियल ऑलरेडी लेकर के आ रहा है। तो उस टीचर पे थोड़ा सा आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा कि हाँ जो सर बता रहे हैं या जो सर ने पॉइंट्स दिए हैं वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो एक भरोसा जरूर बनाए रखिएगा। प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लो, एक तो सीधा सा क्वेश्चन यही आ गया कि प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना के अंदर कौन सी कौन सी स्कीम को मर्ज किया गया है। अभी मैंने तो बहुत सिंपल क्वेश्चन बनाया है, वो ऑप्शन में एक आधी स्कीम ऐसी डाल देता कि जो इसका पार्ट नहीं है, ठीक है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता। तो अभी तो देखो ए स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस ये वाली है, आदर्श ग्राम योजना भी है, बाबू जगजीवन राम भी है, तो आंसर क्या हो जाएगा, all of the above, D will be the right answer. Simple सा क्वेश्चन है, बस आपको एक टाइप समझाना है। दूसरा टाइप का क्वेश्चन देखो जी कि फाइनेंशियल असिस्टेंस जो प्रोवाइड की जाएगी क्रेडिट लिंक एसेट एक्विजिशन के लिए वो कितनी है, दस हजार, तीस हजार, पचास हजार, एक लाख। अब अगर किसी ने नई स्कीम को अच्छे से नहीं पढ़ा है तो हो सकता है कि वो ऑप्शन ए इसका आंसर करा है वो गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पर, ऑप्शन सी फिफ्टी थाउजेंड और fifty percent whichever is less. तो ये भी आप याद रखेंगे। Alright guys, so this is your PM-AJAY scheme, very important, अच्छे से इसको कवर कीजिएगा। चलिए, तो आशा करता हूं कि सबको मजा तो आया ही होगा। मजा आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना हो तो वो कर देना, कमेंट में कुछ कहना चाहते हो तो वो कह सकते हो, कोई डाउट है टेलीग्राम पे पूछ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो या मेल कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.